Welcome to next exam. आज है 28 जुलाई 2022 और 28 जुलाई 2022 से current affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में सीआरपीएफ का 83वां स्थापना दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 27 जुलाई को सीआरपीएफ का 83वां स्थापना दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एक्चुअल में 27 जुलाई 1939 को सीआरपीएफ की स्थापना हुई थी। पहली बार 1939 में सीआरपीएफ अस्तित्व में आया था, इसीलिए हर साल 27 जुलाई को सीआरपीएफ का स्थापना दिवस मनाया जाता है। इस बार इसका 83वां स्थापना दिवस मनाया गया है। अच्छा, सीआरपीएफ इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। सीआरपीएफ से एक क्वेश्चन बन जाता है कि इसका मोटो क्या है? इसका मोटो है सर्विस एंड लॉयल्टी। क्या है? Service and loyalty. और सीआरपीएफ के प्रेजेंट टाइम पर डायरेक्टर जनरल कौन है? कुलदीप सिंह। कौन है? कुलदीप सिंह। अब ये फिर से इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है। तो वैसे तो मैंने आपको कई बार जुलाई के इंपॉर्टेंट डे रिवाइज करा दिए हैं, एक बार फिर मैं आपको रिवाइज कराता हूँ। और हाँ, अगर ये आपको याद हो गए हैं तो आप मेरे साथ साथ बोलिए। 1 जुलाई को राष्ट्रीय चिकित्सा दिवस मनाया गया था। इस बार इसकी थीम थी family doctors on the front line. 2 जुलाई को विश्व खेल पत्रकार दिवस और अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस मनाया गया। 2 जुलाई को ही विश्व यूएफओ दिवस भी मनाया गया। 3 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक बैग मुक्त दिवस मनाया गया। 4 जुलाई को स्वतंत्रता सेनानी अल्लूरी सीताराम राजू की 125वीं जयंती मनाई गई। 6 जुलाई को विश्व जूनोज दिवस मनाया गया। 7 जुलाई को विश्व क्विस्विली दिवस मनाया गया। 10 जुलाई को राष्ट्रीय मछली किसान दिवस मनाया गया। 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाया गया। 12 जुलाई को विश्व मलाला दिवस और विश्व पेपर बैग दिवस मनाया गया। 14 जुलाई को बास्तील दिवस मनाया गया। 15 जुलाई को विश्व युवा कौशल दिवस मनाया गया। 17 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस मनाया गया। 18 जुलाई को नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस और तमिलनाडु दिवस मनाया गया। अच्छा, 20 जुलाई को विश्व शतरंज दिवस मनाया गया था और इस बार इसकी थीम थी विमेन इन चेस।
20 जुलाई को विश्व मस्तिष्क दिवस और राष्ट्रीय ध्वज अंगीकरण दिवस मनाया गया। 23 जुलाई को राष्ट्रीय प्रसारण दिवस मनाया गया। 24 जुलाई को आयकर दिवस मनाया गया। 25 जुलाई को विश्व ड्राउनिंग प्रिवेंशन दिवस और विश्व IVF दिवस मनाया गया। 26 जुलाई को कारगिल विजय दिवस मनाया गया था और 26 जुलाई को ही विश्व मैंग्रोव दिवस भी मनाया गया है। तो जुलाई में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40,000 लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा IIT Tanzania में एक परिसर स्थापित करने की योजना बना रहा है? तो अभी IIT Madras Tanzania में अपना एक कैंपस स्थापित करने की योजना बना रहा है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब IIT वाला क्वेश्चन है, तो अभी रिसेंटली IIT से रिलेटेड कई क्वेश्चन मैंने आपको बताए हैं। जैसे अभी IIT Kanpur ने निर्माण त्वरक कार्यक्रम शुरू किया है। IIT Kanpur ने अंतरिक्ष रोबोट के लिए जैव प्रेरित कृत्रिम मांसपेशी विकसित की है। IIT Madras ने ही सेप्टिक टैंक को साफ करने के लिए एक रोबोट विकसित किया है। भारतीय रेलवे और IIT Madras ने भारत का पहला स्वदेशी हाइपरलूप विकसित करने के लिए साझेदारी की है। IIT Bombay ने भारतीय मौसम विज्ञान के साथ समझौता किया है और इजरायली दूतावास ने महिला उद्यमियों के लिए 6 सप्ताह के परामर्श कार्यक्रम के लिए IIT Delhi के साथ समझौता किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में गुजरात में होने वाले 36वें राष्ट्रीय खेल 2022 के लोगों में कौन सा जानवर शामिल है? तो 36वें राष्ट्रीय खेल 2022 ये अभी गुजरात में होंगे, 27 सितंबर से शुरू होंगे और 10 अक्टूबर तक चलेंगे। इसका जो लोगो लॉन्च किया गया है उसमें सिंह है, तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, आप इसका लोगो देख लीजिए, ये है 36वें राष्ट्रीय खेल 2022 का लोगो। इसमें जो जानवर है वो है सिंह। अच्छा, ये गुजरात में होंगे तो गुजरात में गिरी नेशनल पार्क है और किसके लिए फेमस है? एक सिंग वाले गेंडे के लिए फेमस है। गुजरात में सरदार सरोवर डैम है, गुजरात में नल सरोवर लेक है, थोल लेक है, कंकड़िया लेक है और खिजाड़िया लेक है। ये गुजरात की इंपोर्टेंट लेक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2025 में ICC महिला वनडे वर्ल्ड कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो 2025 के ICC महिला वनडे वर्ल्ड कप की मेजबानी अपना देश भारत करेगा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है।
अब ये जो 2025 में आईसीसी महिला वर्ल्ड कप भारत में होगा, तो आईसीसी की फुल फॉर्म क्या है? International cricket council. इसकी स्थापना कब हुई? 1909 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? दुबई में। इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? ग्रेग बार्कले। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? जियोफ एलार्डिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने उत्तर पूर्व अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये त्रिपुरा ने किए हैं। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब त्रिपुरा, तो ये है मैप में त्रिपुरा। त्रिपुरा की कैपिटल क्या है? अगरतला। त्रिपुरा के चीफ मिनिस्टर कौन है? माणिक शाह। और त्रिपुरा के प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर कौन है? सत्यदेव नारायण आर्य। अच्छा, अभी त्रिपुरा सरकार ने अर्न विद लर्न योजना शुरू की। त्रिपुरा सरकार ने मोबाइल पशु चिकित्सा स्वास्थ्य सेवाएं शुरू करने की घोषणा की है। त्रिपुरा राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री चा श्रमिक कल्याण प्रकल्प योजना शुरू की है। और दूसरे बांग्लादेश फिल्म महोत्सव का उद्घाटन त्रिपुरा के अगरतला में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पद्मश्री से सम्मानित सुशोभन बंदोपाध्याय का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो सुशोभन बंदोपाध्याय ये एक डॉक्टर थे और इनको 1 रुपए का डॉक्टर कहा जाता था। इन्होंने बहुत सारे लोगों का इलाज 1 रुपए में किया। ज़्यादातर लोगों का इलाज ये 1 रुपए में करते थे, इसलिए इनका नाम पड़ गया था 1 रुपए के डॉक्टर। इनको पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया। इनको पद्मश्री कब मिला? इनको पद्मश्री 2020 में मिला। तो ये एक डॉक्टर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने कितने नए रामसर स्थलों को नामित किया है? तो अभी 5 नए रामसर स्थलों को नामित किया गया है। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। इसमें से 3 तमिलनाडु में है। कौन कौन से हैं? करेकिली पक्षी अभ्यारण्य, पल्लिकरनई मार्स रिजर्व फॉरेस्ट और पिचवरम मैंग्रोव। ये 3 तमिलनाडु में है। एक मिजोरम में है, कौन सा है? पाला आर्द्रभूमि। और एक मध्य प्रदेश में है, ये है साक्षी सागर। तो अभी तक पूरे देश में 49 रामसर स्थल थे, जो अब बढ़कर 54 हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का पहला सर्व महिला सहकारी बैंक कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये राजस्थान में स्थापित किया जाएगा। इसमें पूरा का पूरा स्टाफ लेडीज रहेगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। तेलंगाना के स्त्री निधि मॉडल की तर्ज पर भारत का पहला सर्व महिला सहकारी बैंक राजस्थान में स्थापित किया जाएगा। अब राजस्थान, तो ये है मैप में राजस्थान। राजस्थान की कैपिटल क्या है? जयपुर। राजस्थान के चीफ मिनिस्टर कौन है? अशोक गहलोत। और राजस्थान के गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र। अच्छा, अभी राजस्थान सरकार ने विधानसभा में स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक पेश किया है।
झारखंड और आंध्र प्रदेश के बाद राजस्थान यूरेनियम खनन में प्रवेश करने वाला तीसरा राज्य बना है। राजस्थान सरकार ने राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा की है। अडानी ग्रीन आर्म ने भारत का पहला पवन सौर हाइब्रिड पावर प्लांट राजस्थान के जैसलमेर में चालू किया है। और राजस्थान सरकार ने गर्भवती महिलाओं के लिए विशेष देखभाल अभियान आंचल शुरू किया है। राजस्थान में सरिस्का नेशनल पार्क है, रणथंभौर नेशनल पार्क है और केवला देवघाना पक्षी विहार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बीसीसीआई का नया टाइटल स्पॉन्सर कौन बना है? तो अभी मास्टर कार्ड बीसीसीआई का नया टाइटल स्पॉन्सर बन गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। एक्चुअल में अभी तक टाइटल स्पॉन्सर पेटीएम था, लेकिन टाइम पूरा होने से पहले पेटीएम ने अपनी स्पॉन्सरशिप वापस ले ली। तो अब बीसीसीआई का नया टाइटल स्पॉन्सर बना है मास्टर कार्ड। अब बीसीसीआई यानी कि Board of Control for Cricket in India, इसकी स्थापना कब हुई? 1928 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? सौरभ गांगुली। अच्छा, बीसीसीआई के सेक्रेटरी कौन है? गृह मंत्री अमित शाह के बेटे जय शाह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 44वां चेस ओलंपियाड कहाँ शुरू हो रहा है? तो अभी 44वां चेस ओलंपियाड 28 जुलाई से चेन्नई के पास महाबलीपुरम में शुरू हो रहा है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इसका एंथम अभी लॉन्च किया गया है और इसका एंथम लॉन्च किया है AR Rahman ने। इसके एंथम का नाम क्या है? वड़क्कम चेन्नई। क्या है? वड़क्कम चेन्नई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने बाल रक्षा मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो हमारे प्रेजेंट टाइम पे केंद्रीय आयुष मंत्री हैं सर्बानंद सोनोवाल, इन्होंने अभी बाल रक्षा मोबाइल ऐप लॉन्च किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईएमएफ ने वित्त वर्ष 2023 में भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो अभी आईएमएफ ने फाइनेंस ईयर 2023 में भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट 7.4% रहने का अनुमान लगाया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब आईएमएफ यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इसकी स्थापना कब हुई? 1945 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वॉशिंगटन डीसी में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे एमडी कौन है? क्रिस्टलीना जॉर्जिएवा। कौन है? क्रिस्टलीना जॉर्जिएवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय पुरुष T20 cricket के इतिहास में शतक लगाने वाले सबसे कम उम्र के बल्लेबाज कौन बने हैं? तो ये बने हैं गुस्ताव मैक्योन। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। आप इमेज में देखिए, ये हैं फ्रांस के सलामी बल्लेबाज गुस्ताव मैक्योन।
इन्होंने अभी 18 साल 280 दिन की उम्र में अंतर्राष्ट्रीय T20 cricket में शतक लगा के एक नया रिकॉर्ड बना दिया है, तो इनका नाम आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी दुनिया की टॉप 20 व्यस्ततम एयरपोर्ट की सूची में IGI airport कौन से स्थान पर रहा? तो अभी दुनिया के टॉप 20 व्यस्त एयरपोर्ट की लिस्ट जारी की गई, इसमें नई दिल्ली का इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट 13वें नंबर पर रहा है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, माइंड में क्लिक किया कि इंदिरा गांधी नेशनल एयरपोर्ट 13वें नंबर पर है, पहले नंबर पे कौन है? तो पहले नंबर पे है यूएस का अटलांटा एयरपोर्ट। कौन सा? यूएस का अटलांटा एयरपोर्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने 2024 के बाद अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र छोड़ने का फैसला किया है? तो अभी रूस ने 2024 के बाद अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र छोड़ने का फैसला किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। रसिया 2024 के बाद अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र को छोड़ देगा। अब रसिया, तो ये है मैप में रसिया। रसिया की कैपिटल क्या है? मॉस्को। रसिया की करेंसी क्या है? Russian rouble. और रसिया के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? Vladimir Putin। अच्छा, रसिया के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? मिखाइल मिशुस्तिन। अभी 2022 में भारत का सबसे बड़ा डाई अमोनियम फॉस्फेट का खाद्य आपूर्तिकर्ता रसिया बना है। रूस के पत्रकार हैं दिमित्री मुराटोव, इनके बारे में कई बार मैंने आपको बता दिया है। इन्होंने यूक्रेन के बच्चों की मदद के लिए अपना नोबेल शांति पुरस्कार बेच दिया। आपको पता है अभी रसिया और यूक्रेन के बीच में युद्ध चल रहा था और ये पत्रकार हैं रसिया के, इन्होंने यूक्रेन के बच्चों की मदद के लिए अपना नोबेल पीस प्राइज ही बेच दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सबसे शक्तिशाली इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल सरमत का सफल परीक्षण रूस ने किया। रूस ने फेसबुक पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगा दिया है। अंतर्राष्ट्रीय जूडो महासंघ ने रूस के राष्ट्रपति को अध्यक्ष के पद से निलंबित कर दिया। IOC यानी कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने रूस के राष्ट्रपति से शीर्ष ओलंपिक सम्मान वापस ले लिया है। ये सब हो किस लिए रहा है? रूस यूक्रेन के युद्ध की वजह से। रूस ने दुनिया के सबसे बड़े विमान मारिया को तबाह कर दिया। वाडा यानी कि वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, इसकी रिपोर्ट के अनुसार डोपिंग रोधी नियमों का उल्लंघन करने में रूस शीर्ष पर रहा है। और इंडिया और रसिया के बीच में कौन सी एक्सरसाइज होती है? इंद्र एक्सरसाइज। माउंट एल्बरस ये यूरोप का सबसे ऊंचा पहाड़ है। रूस की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? एल्ब्रुस। और बैकाल लेक ये रूस में है। उरल के पहाड़ ये रूस में है। और रूस की सबसे लंबी नदी कौन सी है? लेना। क्या है? लेना। तो रूस के बारे में इतना याद रखिए।
अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में वसीफा नाजरीन K2 फतेह करने वाली किस देश की पहली महिला बनी? तो वसीफा नाजरीन ये बांग्लादेश की हैं और अभी ये K2 फतेह करने वाली पहली बांग्लादेशी महिला बनी है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अच्छा, ये जो जीके की बुक हमने लॉन्च की है, अगर ये बुक आपको लेनी है तो आप अमेजन से इस बुक को परचेज कर सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन में इस बुक का लिंक दिया हुआ है, GK book के नाम से इसका लिंक दिया हुआ है। उस लिंक पर क्लिक करके आप इस बुक को अमेजन से ले सकते हो। आप एक बार इस बुक को पढ़ के देखो, आपको सच में जीके का फील आएगा कि आपको लगेगा कि हाँ मैंने जीके पढ़ी है। और जब भी आप इस बुक को पढ़ो प्लीज़ इसका फीडबैक मुझे ज़रूर देना। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किसे विश्व बैंक का मुख्य अर्थशास्त्री नियुक्त किया गया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर next exam सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh RC INDRESHRC, Instagram पर Indresh RC search करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है 40,000 लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा current affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में current affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.